पाठ 19 Apathit-Avbodhnam. भाषा शिक्षण के चार सोपान हैं: सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना। अपठित अवबोधन उपर्युक्त सोपानों को पूर्ण करने में सक्षम है। मौखिक रूप में कहानी सुनाकर बच्चे से प्रश्न पूछना पहले दो सोपानों को प्राप्त करता है। दूसरे दोनों सोपान लिखित रूप में प्राप्त कथा, लेखादि को पढ़कर छात्र उनसे संबंधित प्रश्नों के उत्तर लिखने में समर्थ होता है। अपठित अवबोध छात्रों में भाषा शिक्षण के चारों कौशलों को विकसित करता है। परीक्षा में 40 से 80 शब्दों का कोई लेख, कथा या संवाद दिया जाता है, जिस पर आधारित प्रश्नों के उत्तर छात्र निर्देशानुसार एक पदेन वन वर्ड, पूर्ण वाक्येन वन सेंटेंस, बहुविकल्पात्मक एमसीक्यू के रूप में लिखते हैं। अनुच्छेदाधारित प्रश्नों के उत्तर लिखते हुए निम्नलिखित बातों को ध्यान में रखना चाहिए। अनुच्छेद को ध्यान से पढ़कर भाव बोध करना चाहिए। अनुच्छेद में प्रयुक्त कठिन शब्दों को रेखांकित कर लेना चाहिए। अनुच्छेद किस विषय पर आधारित है, अनुच्छेद पर आधारित किसके बारे में क्या बात हो रही है, समझने का प्रयत्न करना चाहिए। प्रश्नों को ठीक से समझकर अनुच्छेद से उनके उत्तर ढूंढकर लिखना चाहिए। भाषिक कार्य पर पकड़ बनाने के लिए विशेषण विशेष्य, कर्तृ क्रियापद, समानार्थी व विपरीतार्थी शब्दों को समझना चाहिए। उदाहरण, अधोलिखितम् अनुच्छेदं पठित्वा निर्देशानुसारं प्रश्नानाम् उत्तराणि लिखत। महात्मा गांधी भारतस्य राष्ट्रपिता अस्ति। अस्य जन्म अठारह सौ उनहत्तर वर्षे गुजरात प्रदेशस्य पोरबंदर नाम्नि नगरे अक्टूबर मासस्य द्वितारिकायाम् अभवत्। अस्य पिता श्री करमचंद गांधी, माता च पुतलीबाई आसीत्। अस्य बाल्यकालस्य नाम मोहनदास करमचंद गांधी आसीत्। अस्य प्राथमिकी शिक्षा पोरबंदरे एव अभवत्। सः उच्चशिक्षां प्राप्तुम् आंग्लदेशम् अगच्छत्। तत्र सः बैरिस्टर उपाधिं प्राप्य स्वदेशं प्रत्यागच्छत्। एक पदेन उत्तरत, एक पद में उत्तर दीजिए। क। भारतस्य राष्ट्रपिता कः अस्ति? ख। महात्मा गान्धिनः जन्म कुत्र अभवत्? ग। महात्मा गान्धिनः पितुः नाम किम् आसीत्? घ। महात्मा गांधी आंग्लदेशं किं प्राप्तुम् अगच्छत्? उत्तराणि। क। महात्मा गांधी, ख। पोरबंदरे, ग। श्री करमचंद गांधी, ख। उच्च शिक्षाम्।
पूर्णवाक्येन उत्तरत। पूर्ण वाक्य में उत्तर दीजिए। महात्मा गान्धिनः जन्म कस्मिन् प्रदेशे कदा च अभवत्? उत्तराणि। महात्मा गान्धिनः जन्म गुजरात प्रदेशे अक्टूबर मासस्य द्वितारिकायाम् अभवत्। विकल्पेभ्यः उचितम् उत्तरं चिनुत। विकल्पों से उचित उत्तर चुनिए। क। प्राप्तुम् अत्र पदे उपसर्गः कः? प्रा, प्र, तुमुन्, प्राप। ख। पिता श्री करमचंद गांधी, माता च पुतलीबाई आसीत्। अस्मिन् वाक्ये किम् अव्ययपदं प्रयुक्तम्? आसीत्, श्री च माता। उत्तराणि क, प्र, ख च। विद्या मानवस्य वास्तविकं चक्षुः। विद्यया विहीनः पशुः। विद्यया एव मानवः दानवत्वं विहाय देवत्वम् अधिगच्छति। यस्य नरस्य पार्श्वे विद्यारूपं नेत्रं न अस्ति, सः अन्धः एव। तस्य जीवननिर्वाहम् अपि दुष्करं भवति। सः संसारे सम्मानं न प्राप्नोति। विद्वान् सर्वत्र पूज्यते। विदुषः नरस्य सर्वत्र सम्मानं भवति। विद्या निर्धनानां धनं, कुरूपाणां रूपं, निर्बलानां बलं भवति। प्रत्येकं बालेन परिश्रमेण विद्या पठनीया। एक पदेन उत्तरत। एक पद में उत्तर दीजिए। क। निर्धनानां धनं का अस्ति? ख। कः सर्वत्र पूज्यते? उत्तराणि। क। विद्या, ख। विद्वान्। पूर्णवाक्येन उत्तरत। पूर्ण वाक्य में उत्तर दीजिए। अत्र संसारे कः नरः अन्धः एव अस्ति? उत्तराणि। अत्र संसारे विद्याहीनः नरः अन्धः एव अस्ति। विकल्पेभ्यः उचितम् उत्तरं चिनुत। विकल्पों से उचित उत्तर चुनिए। क। त्यक्त्वा इत्यर्थे किं पदम् अत्र प्रयुक्तम्? सर्वत्र, विहाय, दुष्करं, पठनीया। ख। चक्षु इति पदस्य कः पर्यायः अनुच्छेदे प्रयुक्तः? विद्वान्, विद्यया, नेत्रम्, अन्धः। उत्तराणि क। विहाय, ख। नेत्रम्।